UP के मुख्यमंत्री हैं Yogi Adityanath. गाय, गौशाला, गौरक्षा आदि को सरकार की प्राथमिकताओं में रखते हैं। कई योजनाएं भी चला रखी हैं। लेकिन एक तरफ जहां ठंड से गायों की मौत हो रही है, वहीं कुछ पंचायत प्रमुख और गौशाला संचालक सरकारी फंड न मिलने की शिकायत कर रहे हैं। पहले बात करेंगे Banda की। अंग्रेजी अखबार द टेलीग्राफ की खबर के मुताबिक एक दर्जन से अधिक पंचायत प्रमुखों ने CM Yogi Adityanath को पत्र लिखा है, जिसमें कहा है कि अप्रैल 2020 के बाद उन्हें गायों के लिए कोई सरकारी पैसा नहीं मिला है। हम अपने खर्चे पर गौशाला चला रहे हैं। अगर 25 December तक हमें बकाया राशि नहीं मिलेगी तो मजबूरी में पशुओं को छोड़ने पर विवश हो जाएंगे। बता दें कि सरकार की ओर से हर गाय के लिए तीस रुपए रोजाना दिए जाते हैं। पंचायत प्रमुखों का कहना है कि वे साल 2018 से तिरालीस गौशाला चला रहे हैं। अप्रैल 2020 से कोई फंड नहीं मिला है। जिला ग्राम प्रधान संघ के नेता ज्ञान सिंह का कहना था कि तिरालीस गौशालाओं में पंद्रह हजार गायें हैं, जिन्हें वे खाना खिला रहे हैं। सरकारी फंड न मिलने से अब मुश्किलें होने लगी हैं। इस खबर पर हमने बात की Banda के जिलाधिकारी आनंद कुमार सिंह से। उन्होंने बताया कि ऐसा कोई मामला उनकी जानकारी में नहीं है। कुछ वक्त पहले ही रुका हुआ पैसा रिलीज किया गया था। हालांकि ये पैसा कितने दिन पहले जारी हुआ जिलाधिकारी को याद नहीं था। पशुपालन विभाग के संयुक्त निदेशक विद्याभूषण सिंह ने The Lallantop को बताया, हमारे पास 200 करोड़ का बजट था, जिसमें से 132 करोड़ हम बांट चुके हैं। 34 करोड़ हमारे पास और आ गया है, लेकिन हमारे डायरेक्टर नवंबर में ही रिटायर हुए हैं, नए कोई आए नहीं है। जैसे ही नए डायरेक्टर आएंगे पैसा भेज दिया जाएगा। ये पैसा डीएम साहब के खाते में जाता है, वही पैसा गौशालाओं को दिया जाता है। इधर Lalitpur में कुछ गायों की ठंड और भूख से मौत के आरोप सामने आए हैं। Congress महासचिव Priyanka Gandhi ने इस बारे में UP सरकार को पत्र लिखा है और छत्तीसगढ़ मॉडल अपनाने का सुझाव दिया है। दरअसल Lalitpur जिले में सौजना गौ आश्रय स्थल और अमझरा गौ आश्रय स्थल पर कुछ गायों की मौत हुई है। इसका वीडियो भी वायरल है। जिलाधिकारी ए दिनेश कुमार ने कुछ कर्मचारियों पर कार्रवाई भी की है। इस पर पशुपालन विभाग के संयुक्त निदेशक विद्याभूषण सिंह ने कहा, इस मामले में रिपोर्ट शासन को भेजी जा चुकी है। डीएम और कमिश्नर स्तर से जांच हुई है। हमारे यहां से भी अधिकारी गए थे। जैसे आदमी मरते हैं वैसे ही पशु भी तो मरते हैं। गौशाला में एक हज़ार से ऊपर जानवर हैं, चार पांच मरे थे शायद, उनको जंगल में ले जाकर दफनाया गया था। किसी ने इसका वीडियो बनाकर वायरल कर दिया। गौशालाओं में ज़रूरत से अधिक पशुओं के बारे में सवाल पर उन्होंने कहा कि Lalitpur में नई गौशाला बनकर तैयार है, उद्घाटन भी किया जा चुका है, व्यवस्थाएं बनने में वक्त लगता है। खैर, ये खबरें थी बुंदेलखंड के दो जिले Banda और Lalitpur की। लेकिन समृद्ध इलाका माने जाने वाले पश्चिमी UP में क्या स्थिति है, ये जानने के लिए हमने बात की राष्ट्र चेतना मिशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष हेमंत सिंह से। हेमंत बुलंदशहर में रहते हैं और गायों के लिए काम करते हैं। उन्होंने कहा कि सरकार जो पैसा देती है कई बार उसमें कुछ देर हो जाती है, ऐसे में एनजीओ मदद करती हैं, लेकिन उनकी भी अपनी सीमाएं हैं। पशुपालन विभाग मेरठ मंडल के सहायक निदेशक डॉक्टर उजुमा ने दावा किया कि सभी पेमेंट वक्त पर जिलों तक पहुंच रहे हैं, कहीं से कोई शिकायत नहीं है। मेरठ के additional director doctor Rajesh Saini ने बताया कि मंडल के सभी जनपदों तक पैसा पहुंचा दिया गया है, जहां से और डिमांड आई है उसके बारे में शासन को बता दिया गया है। सबसे अधिक डिमांड बुलंदशहर से है। इस पर बात करने के लिए हमने प्रदेश के पशुपालन मंत्री लक्ष्मण नारायण चौधरी को फोन किया, लेकिन फोन नहीं उठा। विपक्षी दल क्या कहते हैं अब ये जान लीजिए। प्रदेश Congress के प्रवक्ता अंशु अवस्थी आरोप लगाते हैं कि प्रदेश में गायों और गौशालाओं की स्थिति दयनीय है। जमीनी हकीकत यह है कि गायों के लिए पानी तक नहीं है। सरकार तीस रुपए देती है, उसमें पूरा चारा हो ही नहीं सकता। गायें गौशालाओं से गायब हो जाती हैं, मर जाती हैं, हालात बेहद बुरे हैं। समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता राजेंद्र चौधरी ने भी आरोप लगाते हुए कहा, ये गाय का भी सम्मान नहीं कर पाए, कैसी सरकार है, हवा हवाई बातें करते हैं। बुंदेलखंड में कई गायें मर गईं, सड़कों पर घूम रही हैं। पूजनीय बोलते हैं, नारा लगाते हैं, लेकिन सेवा नहीं करना चाहते। इसके लिए सरकार को अलग से फंड बनाना चाहिए था, बड़ी गौशालाएं बनानी चाहिए थी। जितना हल्ला मचाया उतना काम नहीं किया। UP का किसान परेशान है, उसका अनाज पशु चर रहे हैं, सरकार और उसकी व्यवस्थाएं विफल हैं। आपके लिए रिपोर्ट लाए थे हमारे साथी अमित। देखते रहिए The Lallantop.